अभिषेक और ऐश्वर्या की शादी लगभग 11 साल पहले हो चुकी है। अभिषेक और ऐश्वर्या को बॉलीवुड की सबसे पॉपुलर जोड़ी में से एक माना जाता है। हालांकि ऐश्वर्या से पहले अभिषेक का रिश्ता करिश्मा कपूर के साथ तय था, लेकिन शादी होते होते टूट गई। अब इन सब बातों को लेकर जया बच्चन ने इंटरव्यू में खुलासा किया और ऐश्वर्या के और अपने रिश्तों के बारे में भी बताया और ऐश्वर्या के कई और खुलासे भी बयां किए। जी हाँ, इंटरव्यू के दौरान जया बच्चन ने ऐश्वर्या को लेकर एक बात कही। वैसे तो जया बच्चन हमेशा ही अपने बेबाकी के लिए जानी जाती है। वो कई बार इंटरव्यू में कुछ ऐसी बातें बोल जाती हैं जो शायद ही किसी को सुनना पसंद हो, लेकिन इस इंटरव्यू में ऐश्वर्या के लिए जया बच्चन ने उनकी तारीफ करते हुए बहुत कुछ कहा है। जी हाँ, उन्होंने परिवार से जुड़ी कई बातों का खुलासा किया। इस इंटरव्यू में जया बच्चन ने अपनी फैमिलीज वैल्यू पर बात की। जया ने कहा, बच्चों की परवरिश में ये बात ध्यान दी गई कि उन्हें सबसे अच्छे संस्कार मिले और मैं इन बातों का हमेशा से ध्यान रखती आई। जभी तो आराध्या की भी परवरिश कुछ इस तरीके से ही हो रही है। इसके बाद जब जया से पूछा गया कि क्या वो ऐसे ही संस्कार अपनी बहू ऐश्वर्या राय बच्चन में भी देखती हैं, इसके जवाब में उन्होंने कहा और अपनी बहू की तारीफ करते हुए कहा, बल्कि मैं चाहती थी कि मेरा बेटा उसी से शादी करे। वो एक ऐसी लड़की है जो संस्कारी है, अपनी परंपराओं का ध्यान रखती है। बात तो सही है, ऐश्वर्या भी अपने परिवार के लिए अपनी जान छिड़कती है, उनके हर कहे को पत्थर की लकीर समझती है। जी हाँ, कई इवेंट्स में ये सारे परिवार एक साथ मौजूद होते हैं तो इनकी केमिस्ट्री आपस में पता चलती है। हालांकि खबरें तो आती रहती हैं कि जया बहू से नाराज है या कुछ ऐसा, लेकिन असल में दोनों ही एक दूसरे से बहुत इज्जत और प्यार करते हैं। तभी तो ये परिवार पूरे बॉलीवुड का सबसे सुपर डुपर हिट परिवार कहा जाता है। चाहे वो अभिषेक बच्चन हो या फिर जया या फिर पोती आराध्या, सभी एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते हैं और बहुत एक दूसरे के बीच में प्यार है। ऐश्वर्या भी जया को लेकर कई बार बोलती नजर आई हैं। उन्होंने जया की बातों को हमेशा माना है। इस बात से तो साफ नजर आता है कि जया बच्चन उनसे बहुत खुश हैं। एक हैप्पी फैमिली को और चाहिए भी क्या होता है। Next9 से ज्योति की रिपोर्ट।